नडालमन्द मडेकाल कुट तोड़ंगी नड़ेविच्च वरिगरद अधिल प्रदमर नरेंदर मोदी उरेयार्च वरिगरार नेरलेकाचिगल्ड किसान के लिए आपने जो किया वो सामाजिक जीवन में रहे हर व्यक्ति के लिए एक उधारण है आदर ने सबाबती जी आपके पास सीरियर एड़ोकेट की रुप में तीन दसक से जानदा का अनुभव है मैं विश्वास से कह सकता हूँ किस सदन में आप कौर्ट की कमी महसूस नहीं करेंगे क्योंकि राजसफा में बहुत बड़ी मात्रा में वो लोग ज्यादा हैं जो आपको सुप्रिम कौर्ट में मिलाख करते हैं और इसलिए वो मूर और मिजाज भी आपको यहां पर जरूर अदालत की आप दिलाता रहेगा आपने विधायक से लेकर सांसर केंद्रिय मंत्री गवर्णर तक की भुमिकां में भी काम किया है इन सभी भुमिकां में जो एक बात कौमन रही वो है देश की विकास और लोकतंत्र के मुल्यों के लिए आपकी निश्ठा निश्चित तोर पर आपके अनुभव देश और लोकतंत्र के लिए बहुती महत्वपूर है अधरी लिस हबाबते जी आप राजनीती में रहकर भी दलगत सिमाव से उपर उठकर सबको साथ जोड़कर काम करते रहे हैं उपराश्पति के चुनाव में भी आपके लिए सबका वो अपनापम हमने सपस्ट लुप से देखा मतदान के 75% वोट प्राप्त करके जीत हासिल करना अपने आप में एहम रहा है आदेंडिस सपापती जी हमारे यहां कहा जाता है नयती इति नायक हो अर्थात जो हमें आगे ले जाए वही नायक है आगे लेकर जाना ही नेत्रुत्व की वास्तिविक परिभाशा है राजसभा के संदर्ब में ये बात और महत्वपुन हो जाती है क्योंकि इस सदन को लोकतांत्रिक निर्णेंगों को और भी रिफाइंड तरीके से आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी है इसलिए जब आपके जैसा जमीन से जुड़ा नेत्रुत्व इस सदन को मिलता है तो मैं मानता हूँ कि इस सदन के हर सदसे के लिए सौभाई ये है अधरिने सभापती जी राजसभा देश की महान लोकतांत्रिक विरासत की एक सम्वाहग भी रही है और उसकी शक्ति भी रही है हमारे कई प्रधान मंत्री ऐसे हुए जिनोंने कभी ने कभी राजसभा सदस के रुपे कार्य किया अनेक उतकुष्ट नेताओं की समसदिय यात्रा राजसभा से शुरू हुई थी इसलिए इस सदन की गरिमा को बनाय रखने और आगे बढ़ाने के लिए एक मजबुत जिम्मदारी हम सभी के उपर है आदरिये सभाबती जी मुझे विश्वाथ है कि आपके मारदर्शन में ये सदन अपनी इस वरासत को अपनी इस गरिमा को आगे बढ़ाएगा नई उचाया देगा सदन की गंबीर चर्चाएं लोगतांत्रिक विमर्श लोगतंत्र की जन्नी के रूप में हमारे गव्रव को और अथिक ताकत देंगे आदरिये सभाबते महुदाई जी पिछले सत्र तक हमारे पुर्व उपराश्पती जी और पुर्व सभाबती जी इस सदन का मादर्शन करते थे और उनकी शब्द रचनाएं उनकी तुकबंदी सदन को हमेशा प्रसन्न रखती थी ठाके लेने के लिए बड़ा अउसर मिलता था मुझे विश्वास है कि आपका जो हाजर जवाबी सभाव है वो उस कमी को कभी खलने नहीं देगा और आप सदन को बोला भी देते रहेंगे इसी के साथ मैं पूरे सदन के तरफ से देश की सरफ सरफ से मेरी देख से आपको बहौत बहौत शुप्वामनाई जेता हूँ धन्यवा Honorable Deputy Chairman G20 तलमेपुरुपै इंदिया एत्रूल सूडलिल इन्द कूटत्तोडर नडईपिरुगरुदु इन्दधयम प्रखमर नरेंदर मोधी कुरिप्पेट्टिरुकरार इत्तोरवान विरिवान विवरंगले पिननर वरू तोगुपकलिलिल पार्कला